हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? I hope एकदम बेस्ट होंगे। दोस्तों अभी आप हमारे सामने यहाँ पे देख सकते हो ऑल न्यू 2023 की टाटा नेक्सॉन फियरलेस की ये मॉडल लग गई है। लेकिन भाई ये जो गाड़ी है वो टॉप मॉडल नहीं है। टॉप मॉडल आप हमारे पिछले वाले वीडियो में देखे होंगे। टॉप मॉडल जो पर्पल कलर की गाड़ी है ना, उसका टॉप मॉडल था, ठीक है, डुअल कलर टोन में। जबकि ये गाड़ी आप देख रहे हो ये भी डुअल कलर टोन में है, ग्रे के साथ आपको ब्लैक के फिनिशिंग में मिलेगा, लेकिन ये टॉप मॉडल से थोड़ा सा नीचे है। तो भाई टॉप मॉडल से जब थोड़ा सा ये गाड़ी नीचे है तो इसमें क्या कुछ फंक्शन मिलता है? टॉप मॉडल में तो आपने देखा बहुत सारे फंक्शन थे, अब उस फंक्शन में से कंपनी ने कटौती किया है। कौन कौन सा Features इस गाड़ी में नहीं दिया है और इस गाड़ी की एक्स शोरूम प्राइस क्या है, On Road Price क्या है, Features कितना है, Milege कितना देगी, टॉप स्पीड क्या है, इंटीरियर Features कितना है, सेफ्टी कितना है, सभी कुछ कंप्लीट जानकारी आज के इस वीडियो में मैं देने वाला हूं आपको। इससे पहले भाई साहब अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लो, और वीडियो पसंद आएगा तो अपने दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, क्योंकि मैं आपको दिखा रहा हूं टाटा नेक्सॉन की टॉप मॉडल से एक मॉडल नीचे फियरलेस का ये गाड़ी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले भाई एक बार फिर से मैं बता दूं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो यार, Abhishek Tiwari Vlog चैनल है, क्योंकि अगर आपको प्रतिदिन गाड़ी से रिलेटेड वीडियो देखना है तो भाई मेरे चैनल पे प्रतिदिन शाम सात बजे वीडियो अपलोड होता है, आप अच्छे से वीडियो देख सकते हो और एंजॉय कर सकते हो। तो चलिए let's start the video. भाई बात करते हैं सबसे पहले इसके फ्रंट लुक से। तो फ्रंट में आप यहाँ पे इसका जो डिजाइन देखोगे ना, तो ये है इसका टर्न इंडिकेटर, और यहाँ पे इसका जो ग्लिम्पसेस है ना, ये भाई काफी ज्यादा मस्त, काफी ज्यादा इन्हेंस करता है इसके लुक को। इसके साथ साथ बीच में आपको टाटा का बैजिंग मिल जाता है और यहाँ पे आपको फ्रंट में भी पार्किंग सेंसर मिलता है। टो हुक का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा। इसके साथ साथ आप फाइबर बॉडी में यहाँ देखोगे और पियानो ब्लैक फिनिश में आपको यहाँ पे मिलता है। इसके साथ साथ थोड़ा सा आपको ग्रे कलर आपको नीचे में देखने को मिलेगा। स्किड प्लेट की बात कर ले तो यहाँ पे आप देखोगे सिल्वर कलर में आपको यहाँ पे स्किड प्लेट देखने को मिलता है। इसके साथ साथ भाई यहाँ पे आपको सिंगल टाइप का हॉर्न देखने को मिलता है। बाकी लाइट की मैं बात कर लूँ तो आप यहाँ पे देखोगे इसका जो लाइट है ना, वो भी आपको काफी मस्त टाइप का भाई इल्यूमिनेटेड टाइप का आपको यहाँ पे कंपनी लाइट ऑफर करता है। बहुत ही यूनिक डिजाइन आपको अब इस सेगमेंट में देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ मैं बताऊंगा कि भाई टॉप मॉडल में क्या फंक्शन है और इसमें क्या फंक्शन कंपनी ने नहीं दे रखा है। तो सबसे पहले तो इसका जो सीट है ना, वो वेंटिलेटेड सीट अब आपको ये गाड़ी में नहीं मिलता है, लेदर सीट भी नहीं मिलता है। लेकिन हाँ, एक चीज कंपनी ने दिया है ये गाड़ी में, सेफ्टी का जो तरीका है ना, six airbags, ABS, EBD, traction control, ESC, वो बेस्ट मॉडल से ही स्टार्ट है। चाहे आप इसका आठ लाख बीस हजार रुपए वाला मॉडल खरीदो या फिर आप पंद्रह लाख रुपए वाला मॉडल खरीदो, आपको सेफ्टी जो है वो हर एक गाड़ी में देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ बात करते हैं इसके फ्रंट की टायर की, तो यहाँ पे आप देखो इसका जो फ्रंट का टायर है ना, इसमें भाई कंपनी थोड़ा सा यहाँ पे फाइबर टाइप का ये डिजाइन दिया है। ये जो है ना, ये आपको थोड़ा सा फाइबर टाइप का डिजाइन दिया है। पूरा अगर देखें तो ईवी के जैसा लगता है कि भाई इलेक्ट्रिक व्हीकल के जैसा। अब इसके पीछे क्या एजेंडा है कंपनी का वो तो भाई कंपनी ही जाने, लेकिन फिर भी ये बोलो तो एटलीस्ट मस्त लग रहा है देखने में।
टायर की प्रोफाइल की बात करें तो 215 बाई सिक्सटी आर सिक्सटीन में आपको यहाँ पे इसके फ्रंट के प्रोफाइल देखने को मिलते हैं। फ्रंट के सस्पेंशन के बारे में बात करें तो यहाँ पे देखो फ्रंट का सस्पेंशन आपको कुछ इस टाइप से मिलता है और टायर का जो ये जो ट्रैवल है ना ये भी आपको मस्त मिलता है। इसके साथ साथ एसयूवी है तो आपको क्लाइडिंग मिलता है, यहाँ से जो क्लाइडिंग गया है वो आपको पूरे पूरी लास्ट तक आपको क्लाइडिंग देखने को मिलता है। और वहीं बात करते हैं इस गाड़ी के इस साइड से लुक के, तो लुक आप देखोगे ऑलमोस्ट आपको ड्यूअल कलर टोन में मिलता है, तो लुक काफी ज्यादा बेस्ट है। यहाँ से डोर हैंडल की बात करें तो डोर हैंडल के पास भी आप देखोगे कि ऑटो सेंसर के साथ खुलता है। यहाँ पे कुछ कट आपको यहाँ पे इसके कट देखने को मिलते हैं। इसके साथ साथ पिलर्स की मैं बात कर लूँ तो यहाँ पे ए पिलर्स, बी पिलर्स और सी पिलर्स ये जो है वो आपको मैट ब्लैक में ही मिलेंगे। ORVM की बात कर ले तो ORVM आपको यहाँ पे देख सकते हो इंटीग्रेटेड इसका टर्न इंडिकेटर यहाँ भी मिलता है और टर्न इंडिकेटर आपको यहाँ भी थोड़ा सा मिलता है। इसके साथ साथ 360 डिग्री कैमरा के साथ मिलता है, तो एक कैमरा आपको यहाँ साइड पोर्शन से हो गया और एक कैमरा आपको यहाँ पे फ्रंट में यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ उधर भी कैमरा, पीछे भी कैमरा, 360 डिग्री कैमरा बोलने का सेंस कि भाई बहुत सारे फंक्शन। और इसका एक और फंक्शन क्या है ना, जब 360 डिग्री कंपनी कैमरा कहता है तो अगर आप कैमरा के आसपास बाजू में अगर आप घूमोगे ना यहाँ पे, तो ऑटोमेटिक इंटीरियर में भाई मूवमेंट करता है, यहाँ पे अलार्मिंग करता है कि बंदा कोई अगल बगल घूम रहा है आपके गाड़ी के। तो ये चीज कहीं ना कहीं बेस्ट है। बाकी लुक देखोगे तो एरोडायनेमिक, यहाँ से आपको ये जो लुक है ना ये इस टाइप से उठा हुआ नहीं रहता है, ये एरोडायनेमिक रहता है। एरोडायनेमिक में क्या होगा कि Milege इंक्रीज होगा। कैसे Milege इंक्रीज होगा, अगर गाड़ी चल रहा है तो हवा का जो प्रेशर आएगा ना वो इसको काटते हुए सीधे निकल जाएगा, पास कर जाएगा। तो ये बेस्ट है। और यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे आप देखो भाई ये जो है वो कंपनी सेलिब्रेशन मना रही है 25 साल में टोटल 50 लाख कार इन्होंने सेल कर रहा है। इसके साथ साथ इसका ये जो आप देखोगे ना रूफ रेल, रूफ रेल आपको कुछ इस टाइप से मिलता है। और हाँ, ये गाड़ी में आपको सनरूफ नहीं मिलता है। अगर आप थोड़ा सा फियरलेस में टॉप मॉडल पे जाते हो तो आपको वहां पे सनरूफ मिलता है, वहां पे प्राइस भी बढ़ेगा। और इस गाड़ी का थोड़ा सा प्राइस डाउन होता है तो यहाँ पे बहुत सारे Features नहीं भी मिलते हैं। क्या कुछ नहीं मिलता है वही तो मैं आज बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो आप ये चीज़ देख लिए, इसको देखने के बाद आप इस साइड से देखो, यहाँ पे क्लाइडिंग देख रहे होगे, यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर माउंट मिलता है इसके ORVM पे। लाइटिंग सेक्शन की बात सारा कुछ हमने कर लिया, ड्यूअल कलर टोन में मिलता है। स्पॉइलर आपको भाई टेबल के जैसा मिलता है, आप आराम से यहाँ थाली रख के खाना खा सकते हो, इतना मस्त इसका मिलता है। इसके साथ साथ कंपनी यहाँ पे फाइबर का भी यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे थोड़ा सा दूसरा कलर है, यहाँ पे कंपनी फाइबर यूज करती है। और भाई पीछे से अगर बात कर ले तो पीछे से तो पता ही नहीं चलता है कि भाई इसका वाइपर कहाँ है, पता चल रहा है आपको है भी या नहीं इसमें। हो सकता है भाई बेस्ट मॉडल है तो काजुक नहीं दिया होगा, ऐसा नहीं है भाई। यहाँ पे आपको इसका छुपा रुस्तम वाइपर है, यहाँ पे छुपा रुस्तम वाइपर मिलता है, टाइगर का पहचान मिलता है। इसके साथ साथ आपको वॉशर, डिफॉगर सभी कुछ आपको यहाँ पे मिलते हैं।
बीच में आप देखोगे टाटा का मस्त बैजिंग मिलता है, यहाँ पे कैमरा मिलता है, नेक्सॉन का बैजिंग मिलता है क्रोम के ट्रीटमेंट में। बाकी रिवर्स में बात कर ले तो रिवर्स में दो पार्किंग सेंसर भी मिलते हैं। कि आपको यहाँ पे देख सकते हो प्लेट भी मिलता है जो कि आपको यहाँ पे थोड़ा सा ग्रे कलर टाइप में देखने को मिलेगा। नीचे फाइबर बॉडी का भी कंपनी यूज किया है। इसके साथ साथ बूट स्पेस आपको मैं यहाँ से ओपन करके दिखा देता हूँ इस गाड़ी में ना, तो ये देखो फुली हाइड्रोलिक बूट स्पेस है, देख रहे हो। ओ भाई साहब मस्त लाजवाब लुक दे रहा है भाई। यहाँ पे बूट स्पेस का जो कैपेसिटी है वो तीन सौ बयासी लीटर का है, 382 लीटर का आपको इसका बूट स्पेस का कैपेसिटी मिलता है। इसके साथ साथ एक लाइट भी मिलता है, 12 वोल्ट का यूएसबी चार्जिंग सॉकेट मिलता है। तीन तीन केजी का सामान आप दोनों साइड यहाँ पे लटका सकते हो। इसके साथ साथ आप अपने बॉटल को भी आराम से यहाँ पे रख सकते हो। अगर आप कहीं टूर वूर पे जाओगे तो बॉटल को भी यहाँ पे फिक्स कर सकते हो। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको मिलता है tyre, spare wheel. Spare wheel की प्रोफाइल की मैं बात करूँ तो यहाँ देखोगे one ninety five by sixty R sixteen में मोबिलिटी किट के साथ मिल जाता है, तो भाई ये कहीं ना कहीं बेस्ट है। इसके साथ साथ आपको यहाँ पे देख रहे होगे कि ये भी चीज़ मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है। और यहाँ पे आपको लाइट भी मिलता है, पार्सल ट्रे भी मिल रहा है। यहाँ पे दोनों साइड आपको लाइट भी देखने को मिल रहा है, जैसा कि अभी आप यहाँ देख रहे हो, एक लाइट उधर एक लाइट इधर। तो ये कहीं ना कहीं काफी ज्यादा बेस्ट है इस सेगमेंट में। और इसके साथ साथ अब चलते हैं गाड़ी के इंटीरियर में, अंदर बैठते हैं और बताते हैं क्या कुछ कंपनी ने ऑफर करा है। इसके टॉप मॉडल से एक नीचे है ना मॉडल, तो वाले नीचे वाले मॉडल में क्या कुछ ऑफर करा है। तो भाई ये कंपनी पर्पल नहीं है, मतलब ये कलर जो है वो पर्पल नहीं है, लेकिन भाई फिर भी इसके स्टीयरिंग के पास देखोगे तो पर्पल मिलता है। क्या कुछ है भाई, इसके पीछे का क्या रीजन है कंपनी अब वो आपको बताने वाली है। तो सबसे पहले तो भाई मैं गाड़ी के अंदर बैठूंगा, बैठने के बाद आपको बताऊंगा कि क्या कुछ ऑप्शन आपको ये गाड़ी में देखने को मिलेगा। तो चलिए बिना लेट के हुए बैठते हैं, लेकिन इससे पहले आपको इसका डोर दिखाते हैं। तो डोर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको चारों विंडोज के कंट्रोल मिलते हैं। यहाँ से मिरर को एडजस्ट कर सकते हो, यहाँ पे अपना कुछ सामान वामान सिक्का पैसा रख सकते हो। अम्ब्रेला का ऑप्शन आपको नॉर्मल सा सारा मिल जाता है। बाकी इस गाड़ी में भी आपको नौ नौ स्पीकर जेबीएल के आपको नौ स्पीकर देखने को मिलेंगे। बाकी आप पीछे से बैठ कर यहाँ पे दिखा दीजिए, यहाँ पे भी है ना बहुत सारे फंक्शन मिलता है, बहुत सारे Features मिलते हैं। स्टीयरिंग की बात कर ले, चाहे इसके 360 डिग्री एंगल कैमरा की बात कर ले, भाई बहुत सारा क्वालिटी से लैस अब आपको ये गाड़ी मिलता है। इसके साथ साथ अभी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ इस फंक्शन में ना, तो भाई आपको है ना कुछ कुछ फंक्शन जो ऐसा है जो कि और भी ज़्यादा बेस्ट मिलने वाला है। कैसे वो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। तो सबसे पहले तो अगर जब तक ये गाड़ी बंद है ना तब तक तो पता ही नहीं चलता भाई क्या है ये। यहाँ पे ये जो चीज़ है ना वो बहुत ही यूनिक कंपनी ने दे रखा है। इसके साथ साथ इसकी जो स्टीयरिंग है ना ये आपको फुल्ली भाई आउटस्टैंडिंग लुक प्रोवाइड करती है, रेंज रोवर के जैसा है। यहाँ पे ये देखोगे डुअल टाइप से जो कोटिंग है ना ये बिल्कुल आपको स्पॉटी गाड़ी में, बीएमडब्ल्यू में, रेंज रोवर ये सब में देखने को मिलेगा। मतलब जितने भी लग्जूरियस गाड़ी होती है ना उसमें आपको इस टाइप का स्टीयरिंग मिलता है डी कट का। और अब आपको पता है यहाँ पे ये जो सिस्टम है ये सारे मल्टीमीडिया के सिस्टम देखने को मिलेंगे। इसके साथ साथ मैं बता बात कर लेता हूँ यहाँ पे आपको ना, तो यहाँ पे आप देखोगे कि मल्टीमीडिया आपको सारे कंट्रोल क्रूज कंट्रोल मिलते हैं, यहाँ से मल्टीमीडिया के आपको कंट्रोल मिलते हैं। इसके साथ साथ एसी वेंट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे ये दो देखोगे ये हो गया वाइपर का, यहाँ देख रहे हो स्मार्ट वाइपर आ गया भाई, स्मार्ट वाइपर देखने को मिलता है। टर्न इंडिकेटर, ये सारे लाइट मिलते हैं। ये देखो भाई कैमरा का तो कहना ही नहीं है, माँ कसम यार लाजवाब कैमरा लग रहा है। इसका जो कैमरा का क्वालिटी है भाई, पहले होता क्या था कि टाटा की गाड़ियों में लोगों को एक थोड़ा सा शिकायत रहता था कि कैमरा क्वालिटी अच्छा नहीं है, लेकिन यहाँ से आप देखो थ्री डी में अगर जाओगे तो आप यहाँ पे देख लो, यहाँ पे थोड़ा सा ये देख रहे हो, ओ हो हो भाई हमारी अभी यहाँ गाड़ी लगी है। इससे पहले देखो कितना ज़्यादा व्यू, मतलब भाई परफेक्ट व्यू अगर बोले ना तो यही आपको यहाँ से देखने को मिलता है। इसके साथ साथ आप देख सकते हो सारा चीज़ आपको गाड़ी का आउटस्टैंडिंग लुक प्रोवाइड कराता है। Ten point two five inches का आपको यहाँ पे इसका म्यूजिक सिस्टम मिलता है, जिसमें Android, Apple Auto, CarPlay सभी कुछ आपको यहाँ पे इसके इंटीग्रेटेड मिलते हैं। बाकी यहाँ पे आपको मैं इसमें दिखा देता हूँ, तो ये देखिए यहाँ पे आपको एक you I climate control मिलता है, Apple Android Auto, Apple CarPlay, image viewer, media, phone setting, quick setting. और इसमें आपको एक चीज़ नहीं मिलता है, I R I जो फंक्शन है ना वो आपको इसमें नहीं मिलता है। तो यहाँ पे जैसा कि मैंने टॉप मॉडल वाला वीडियो देखा होगा तो यहाँ पे दो बटन आपको मैंने बताया था, वो इसमें नहीं मिलता है। तो इसमें थोड़ा सा वो चीज़ फंक्शन नहीं है। अगर आपका आयरा के थ्रू गाड़ी कनेक्टेड रहता था तो उसमें आप इस बटन को दबाते थे तो आपको बचाने के लिए सर्विस स्टेशन वाले आ जाते थे, इनकेस अगर आपका कहीं गाड़ी एक्सीडेंट किया या कहीं ब्रेक डाउन हुआ तो। लेकिन ये मॉडल में वो चीज़ को नहीं दिया है। बाकी यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट मिलता है। बाकी बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पे, यानी भाई मैं इसको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बोलूँ या इसको बोलूँ, भाई सारा चीज़ डिजिटल मिलता है। यहाँ भी डिजिटल, यहाँ भी डिजिटल, यहाँ भी डिजिटल, और नीचे देखोगे तो वहाँ भी डिजिटल मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे इसके सारे सिस्टम की, तो टाइमिंग का ऑप्शन, रिफ्यूल का ऑप्शन, सिटी मोड, आपको यहाँ पे मोड भी मिलता है। जैसा कि यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको तीन तीन मोड्स मिलता है, स्पोर्ट्स मोड, सिटी मोड और एक मिलता है आपको इको मोड। इसके साथ साथ आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, सारे चीज़ व्यू करके आप यहाँ से देख सकते हो। तो ये कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा बेस्ट फंक्शन मिलता है, क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है। आईआरवीएम की बात कर ले तो आईआरवीएम आपको काफ़ी ज़्यादा मस्त आपको यहाँ पे आईआरवीएम मिलने वाला है। इसके साथ साथ वाइजर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पे टिकट होल्डर मिलता है, और यहाँ पे इस वाइजर सेक्शन की बात करें तो मिरर मिलता है। यहाँ पे आप देखोगे तो कुछ म्यूजिक सिस्टम, पैसेंजर एयरबैग्स आपको यहाँ पे मिलेगा। बाकी आपको लाइट आप यहाँ पे देखोगे, लाइट आपको कुछ इस टाइप से यहाँ पे लाइट देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ आपको इस मॉडल में एयरबैग्स देखने को मिलते हैं जो कि काफी ज्यादा बेस्ट होते हैं। एयरबैग्स आप यहाँ पे देखोगे, एक एयरबैग आपको यहाँ मिलेगा, एक एयरबैग आपको यहाँ मिलेगा, एक एयरबैग यहाँ पे, एक यहाँ पे। मतलब भाई अगर एयरबैग्स की बात करें तो टोटल छह एयरबैग्स के साथ आपको गाड़ी मिलता है। इसके साथ साथ एसी वेंट्स की बात कर ले तो एसी वेंट्स आप देखोगे डुअल में आपको यहाँ पे एसी वेंट्स देखने को मिलेगा जो कि काफी ज्यादा बेस्ट है। और वहीं पे बात करते हैं इसके डैशबोर्ड की, तो डैशबोर्ड का ये जो क्लिनेशन है ना, ये जो चीज आप यहाँ पे देख रहे हो एंगल, वो कहीं ना कहीं काफी ज्यादा बेस्ट मिलता है। इसके साथ साथ छह एयरबैग्स के साथ मिलता है, एबीएस, ईबीडी, ईएसपी, आपको बहुत सारे इसमें सेफ्टी Features मिलेंगे। बाकी बात करते हैं यहाँ पे, तो ये देखो आप जैसे इसको मूव करेंगे ना, यहाँ पे इसको प्रेस करेंगे तो ये देखो ग्लव बॉक्स, भाई ग्लव बॉक्स भी काफी ज्यादा स्पेस मिलता है। भाई ये तो कहीं ना कहीं टॉप मॉडल से ज्यादा अच्छा मिल रहा है ना।
यहाँ पे ग्लोबॉक्स जो है इसका टॉप मॉडल से कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा बेस्ट मिलता है। कप होल्डर मिलता है यार, और क्या चाहिए। यहाँ पे आपको देखो पूरा गैप वैप बना के आपको सामान रखने के लिए मिलता है, नीचे में लाइट सेक्शन मिलता है। तो भाई ये चीज़ तो भाई मेरे को बहुत अच्छा लगा टॉप मॉडल से, इसमें बहुत अच्छा है ये चीज़। इसके साथ साथ आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ भी आपको कुछ स्पेस मिलेगा, आप सिक्का पैसा रख सकते हो। वायरलेस चार्जिंग भी आपको यहाँ पे कंपनी ऑफर करती है। 6 स्पीड टॉप गियर बॉक्स के साथ गाड़ी मिलता है विथ रिवर्स का। और इसके साथ साथ यहाँ भी देखोगे तो यहाँ पे आपको सारा चीज़ मिलेगा, हजार्ड का 360 व्यू, अगर आपको कैमरा देखना है तो एसी के इवेंट सीट में, ये सब सारा चीज़ आपको यहाँ पे मिलता है। रियर में एसी वेंट पहुँचाना है तो आप रियर में भी डिफॉगर को ऑन कर सकते हो। जैसे रियर में अगर कहीं बारिश वारिश हो रहा है तो रियर में डिफॉगर को आप यहाँ से ऑन कर सकते हो, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। इसके साथ साथ भाई एक चीज़ है ना जो इस गाड़ी में नहीं मिलता है, क्या नहीं मिलता है वो मैं आपको दिखाऊं तो ये देखो, इसका ये जो सीट है ना, इसमें आपको वेंटिलेशन नहीं मिलता है, इसमें आपको प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं मिलेगा इस सीट में। इसके साथ साथ आप यहाँ पे ये चीज़ देखोगे तो ये भी चीज़ कहीं ना कहीं बेस्ट दिखता है। ग्रैब हैंडल आपको यहाँ पे मिलता है। बाकी आपको मैं चलिए बैठ कर दिखाता हूँ इसके सेकंड रो के सीट पे। तो सेकंड रो सीट पे बैठने से पहले भाई ये देखो, इसका गेट है ना कुछ इस टाइप से आपको यहाँ पे खुलता है। और ये देखो मैं अपने हाइट के अकॉर्डिंग इसके सीट को भी एडजस्ट कर लिया हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तो ये चीज़ कहीं ना कहीं बेस्ट मिलता है। लेग रूम की बात करें तो लेग रूम भी आपको इसमें बेस्ट ही मिलता है। हेडरूम की बात करें तो हेडरूम भी आपको नॉर्मल, जाहिर सी बात है भाई अगर टॉप मॉडल में बेस्ट मिलता है तो इसमें भी बेस्ट मिलेगा, क्योंकि length and breadth and dimension जो होता है वो सभी गाड़ियों का सेम ही होता है, बस Features में थोड़ा सा चेंजेस होते हैं। रियर में दो एसी मिलते हैं, यहाँ पे आपको पाँच वोल्ट का यूएसबी चार्जिंग और यहाँ पे सी टाइप का चार्जिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है। स्पीकर आपको यहाँ पे मिलेगा, इसके साथ साथ ट्विटर्स आपको यहाँ पे मिलेगा। इसके साथ साथ आप यहाँ पे देखोगे पियानो फिनिशिंग में यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक आप अपने विंडोज को open down up and down कर सकते हो। यहाँ पे एयरबैग मिलता है, यहाँ भी आपको एयरबैग देखने को मिलेगा। इसके साथ साथ यहाँ भी एयरबैग मिलता है, वहाँ भी एयरबैग मिलता है और आगे साइड से दोनों ही साइड में आपको एयरबैग देखने को मिलता है। नीचे साइड से आप देखोगे तो पार्सल ट्रे मिलता है। यहाँ पे आपको ये जो फिनिशिंग है ना, ये आपको भी मस्त सॉफ्ट टाइप का है, तो इससे होगा क्या कि गाड़ी आपका है अगर थोड़ा मोड़ा धूप में भी रहेगा तो वो जल्दी हीट नहीं होगा। तो ये चीज़ भी कहीं ना कहीं बेस्ट मिलता है। इसके साथ साथ अब आपको मैं यहाँ पे इसका एक बार बूट स्पेस तो मैंने आपको दिखाई दिया है, तो ये देख सकते हो इसका बूट स्पेस। इसके साथ साथ अब आ जाते हैं इसके इंजन सेक्शन के पास। इंजन सेक्शन अभी आपको मैं दिखा देता हूँ कि टाटा नेक्सॉन की ये जो है ना, ये टोटल दो इंजन आपको कंपनी ऑफर करती है। इसके साथ साथ आपको दो इंजन जब ऑफर करती है तो क्या कुछ मिलता है, तो यहाँ पे आपको मिलता है इसमें पेट्रोल में अगर आप जाओगे तो पेट्रोल में 1.2 लीटर में टर्बो चार्ज आपको इसका इंजन देखने को मिलता है, जो कि अभी मैं आपको भाई दिखा ही देता हूँ, लाइव प्रूफ एकदम आपको मैं इसका इंजन भी यहाँ से ओपन करके दिखा देता हूँ आपको। तो ये देखो इसका जो इंजन है वो आपको मिलेगा, ये देख रहे हो यहाँ पर। सबसे पहले तो इंजन हुड्स की बात करते हैं, तो इंजन हुड्स जो है ना वो आपको काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट में देखने को मिलता है। ये जो इंजन हुड्स आप देखोगे काफ़ी लाइट वेट में मिलता है। यहाँ पे आपको इंसुलेटर मिलता है जो कि काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है, उसको नहीं लगाना कोई इशू वाली बात नहीं है। एमेरॉन का बैटरी मिलता है। इंजन टोटल दो टाइप के मिलते हैं। अगर आप इसको पेट्रोल में लेते हो तो 1.2 लीटर टर्बो चार्ज पेट्रोल मिलता है। पावर की बात करते हैं तो 120 एचपी की मैक्सिमम पावर मिलती है और 170 एनएम की मैक्सिमम टॉर्क मिलती है। डीजल इंजन में अगर आप जाते हो तो 115 एचपी की मैक्सिमम पावर मिलती है और 260 न्यूटन मीटर की मैक्सिमम टॉर्क मिलती है। वहीं कहीं ना कहीं भाई इस गाड़ी में अगर आप डीजल सेक्शन में जाते हो तो आपको ऑटोमेटिक देखने को मिलेगा, वहां पे थोड़ा सा वाइब्रेशन भी ज्यादा है और थोड़ा सा पिकअप का, इनिशियल पिकअप का पावर थोड़ा सा कम है। लेकिन 1.2 लीटर पेट्रोल टर्बो में आप जाते हो तो इनिशियल पावर जो है ना वो काफी ज्यादा बेस्ट है। बाकी आपको स्क्रीन पे शो कर रहा होगा इस गाड़ी का एक शोरूम प्राइस कितना है, आप सारा चीज स्क्रीन पे दिख रहा होगा। अगर आप इस गाड़ी को खरीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पे नंबर शो कर रहा है डीलरशिप वाले का, आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं कि इस गाड़ी का On Road Price कितना है, लोन एंड फाइनेंस कितना में हो सकता है। सारा कुछ मैंने आपको वीडियो में बता दिया। Features वाइज इतने सारे Features हैं और बहुत सारे Features का कटौती हुआ था, जिसमें सेफ्टी में बात करें तो कोई भी Features का कटौती नहीं हुआ था। यहाँ पे बस कटौती में क्या हुआ था आपको मैं बता दूं, सीट चेंज था, लेदर सीट नहीं मिलता है। इसके साथ साथ आपको वहाँ पे दोनों साइड में आपको मिलता था, फ्रंट सीट में आपको वेंटिलेटेड सीट, वो चीज़ नहीं मिलता है। आयरा कनेक्शन नहीं मिलता है, जैसे कि आपको मैंने रील्स में दिखाया था, या अगर आप हमारे Instagram को देखते होगे, Abhishek Tiwari eight nine seven three Instagram ID है, वहां पे मैं आपको दिखाता आयरा कनेक्ट है आपके कार से, तो दो बटन मिलता है, जिससे अगर आपका गाड़ी कहीं ब्रेकडाउन होता है, कहीं एक्सीडेंट होता है, तो आप उस बटन को दबा के नियरेस्ट सर्विस स्टेशन वाले को बुला सकते हो और वो आपका समाधान कर सकते हैं। तो वो चीज़ आपको ये बेस मॉडल जो इसका नीचे का गाड़ी है इसमें नहीं मिलता है। बाकी आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चैनल पर पहली बार होगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।